हेलो एवरीवन, मैं Pooja Chaudhary Khushi makeovers से वेलकम टू my channel. तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि हम लोगों को बहुत ही अगर छोटे बाल हैं हमारे और कोई भी ऐसा hairstyle हम लोगों को करना है जिसमें हमें लंबे दिखाना है बाल और हमें कोई एक्सटेंशन यूज़ करनी पड़ी तो किस तरीके से करेंगे। तो ये एक एक्सटेंशन है चोटी वाली, मतलब कि ये एक फ्रिल है, ये इजीली मार्केट में मिल जाती है और हम लोग जो हैं इनको काफ़ी यूज़ करते हैं अपने डिफरेंट डिफरेंट hairstyle में। तो ये काफ़ी कलर में आती हैं, आप लोग चाहें तो इनको जो हाईलाइटिंग कलर होते हैं उसमें मंगा सकते हैं, ब्लैक, ब्राउन, बरगंडी, हर कलर में ये आती हैं। तो किस तरीके से हम लोगों को करना है hairstyle वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो आगे से आपने जो भी हेयर स्टाइलिंग करनी है वो हेयर स्टाइल करने के बाद पीछे के जो बाल बचते हैं उसमें आप लोगों को एक चोटी बना लेनी है और उस चोटी के ऊपर देखिए हम लोगों को ये फ्रिल यूज़ करनी है। तो ये एक इतने कम बालों में, मतलब बहुत ही थिन हेयर है आपने देखे इनके, और उसमें अगर हम कोई भी हेयर स्टाइलिंग करने की कोशिश करते हैं तो कोई भी हेयर स्टाइलिंग ओपन हेयर में नहीं हो पाता। जूड़ा वगैरह अगर हम बनाते तो जूड़ा वगैरह बन जाता, बट ओपन हेयर में हम लोग कुछ नहीं कर पाते इनके बालों में, क्योंकि बालों की लेंथ नहीं है बिल्कुल भी। तो देखिए इस तरीके से आप इस फ्रिल को यूज़ करने के बाद बहुत अच्छा सा एक hairstyle बना सकते हैं और किसी को पता भी नहीं चलेगा कि इनका हेयर बाल जो था वो इतना कम था। तो किस तरीके से करना है, देखिए चोटी बना दी हम लोगों ने, उस चोटी के ऊपर से हम लोगों को ये लपेटते हुए लेकर जानी है। अगर आप लोगों को पीछे का hairstyle भी हैवी चाहिए और आगे को भी हैवी चाहिए तो देखिए इस तरीके से आप लोगों को दो फ्रिल यूज़ करनी पड़ेंगी। पहले हम लोगों ने एक ब्लैक कलर की यूज़ की है हल्की सी हाईलाइटिंग के साथ, और एक फुल्ली हाईलाइटिंग यूज़ की है हम लोगों ने, देखिए इस तरीके से। तो ये इस तरीके के मल्टी कलर जब हम लोग यूज़ करते हैं हेयर में तो बहुत ही यूनिक सा एक hairstyle बनता है और बहुत ही प्यारा सा लगता है। तो आप लोग देख सकते हैं इस तरीके से हम लोगों ने देखिए पहले नीचे एक एक फ्रिल लगा दी, फिर दूसरी लगा दी, क्योंकि एक फ्रिल से थोड़ा हैवीपन नहीं आएगा, बहुत हल्का हल्का सा रह जाएगा। दो फ्रिल के साथ में बहुत हैवी लुक आता है और बहुत ही अच्छा लगता है। और आप लोगों ने देखा होगा कि काफ़ी हम लोगों ने रिंग सेरेमनी hairstyle ज़्यादातर इसी तरीके के फ्रिल यूज़ करने के बाद हम करते हैं, अगर किसी का हमें शॉर्ट हेयर मिलता है तो। और अगर किसी का लॉन्ग हेयर मिलता है तो उसी के हेयर से हम लोग जो है इस तरीके से साइड पार्टिंग करते हैं। तो ये जो मॉडल हैं ये हमारे पार्लर की एक मॉडल है और उनके ऊपर हम लोग आपको करके दिखा रहे हैं। आगे की hairstyle मैंने आप लोगों को इसलिए नहीं दिखाई क्योंकि उसके hairstyle बहुत सारे मैंने डाले हुए हैं ऑलरेडी चैनल पर और आगे को और भी आएंगे। तो मैंने सोचा कि चलिए आप लोगों को ओनली फॉर फ्रिल यूज़ करना बताते हैं, क्योंकि ये भी सब लोग हमसे बहुत पूछते हैं कि मैम अगर हमें कोई भी एक्सटेंशन यूज़ करनी पड़े तो हम लोगों को किस तरीके से करनी चाहिए, उसको हमें किस तरीके से लगाना चाहिए। तो देखिए पीछे हम लोगों ने रोल करके लगा दिया और आगे की साइड को हमने दोनों फ्रिल को एक दूसरे के साथ जोड़कर, अगर आप चाहें तो बॉबी पिन से भी रोक सकते हैं, आप चाहें तो लास्टिक से भी रोक सकते हैं। मैंने यहाँ पर रबड़ डलवाई है दोनों फ्रिल के बीच में, और क्योंकि वो एक दूसरे से मिल मिली रहनी चाहिए। उसके बाद देखिए आप कोई भी हेयर डेकोरेशन जो है वो इस तरीके से कर सकते हैं। आगे की लेंथ जो है वो आप अपने हिसाब से रखिए, कितना लंबा और कितना छोटा रखना है। और ये एक साइड को मैंने डलवाया है इस hairstyle में, तो आप लोग देख सकते हैं एक साइड को डालने के बाद कितना प्यारा सा लग रहा है। और लेंथ आप अपने हिसाब से करिए जितनी भी आप लोगों को लेंथ चाहिए। तो इस तरीके के मैंने काफ़ी सारे हेयर स्टाइल बनाए हुए हैं, कुछ हेयर स्टाइल मैं आपके साथ अभी शेयर भी करूँगी। और पीछे की साइड में देखिए हम लोगों ने इस तरीके से लगाने के बाद बिल्कुल भी ओवर नहीं लग रहा, बिल्कुल भी ऐसा नहीं लग रहा कि इनका बाल नहीं है, बिल्कुल भी आर्टिफिशियल लुक नहीं आता है, बहुत अच्छा लुक आता है। और आप लोगों को बस इसको ऐड करने का तरीका आना चाहिए, बहुत ही रफ एंड टफ आप इसको ऐड नहीं करेंगे, आपको बहुत ही फिनिशिंग के साथ इसको ऐड करना है। और ये ईजिली मार्केट में मिल जाती है। काफ़ी लोगों का क्वेश्चन होता है कि मैम आपका पार्लर कहाँ पर है, तो मैं आप लोगों को बता दूँ मेरा पार्लर है Moradabad Ashiyana Phase 1 में। आशियाना एक कॉलोनी का नाम है और उसके फेज़ वन में मेरा पार्लर है। और आप मेरे पार्लर का जो नाम है वो है Khushi makeovers. तो आप बिल्कुल पार्लर तक विजिट कर सकते हैं। काफ़ी अच्छे अच्छे जो है वो हेयर ट्रीटमेंट, स्किन ट्रीटमेंट और bridal makeup, bridal hair style सभी कुछ हम लोग करते हैं पार्लर में, हमारे वन टू ऑल सभी काम होता है। तो देखिए इस फ्रिल को यूज़ करने के बाद हमने ये एक रियल रिंग सेरेमनी मेकअप किया था जो बहुत प्यारा लग रहा था। आई होप कि आप लोगों को पसंद आया होगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.